हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल mothersglee पर। तो दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं वो है कि प्रेगनेंसी में रिलेशन हमें कब बनाने चाहिए जिससे कि हमारा गर्भ धारण हो सके। ऐसा कौन सा टाइम है सूटेबल टाइम जिससे प्रेगनेंसी होने के हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, एक जो पीरियड साइकिल होती है नॉर्मली एवरेज जो है अट्ठाईस से तीस दिन की होती है। तो उसमें जो है ओवरी से एक एग निकलता है और जब ये एग रिलीज़ होता है उसी को बोलते हैं हम ओव्यूलेशन पीरियड, जो कि नॉर्मली होता है चौदह पंद्रह दिन के आसपास। उसी को हम फर्टाइल पीरियड भी कहा जाता है। और जो स्पर्म लाइफ होती है वो होती है तीन से चार दिन की, मतलब तीन से चार दिन तक स्पर्म जो है एक्टिव रहता है बॉडी के अंदर। तो इस दौरान अगर एग के साथ स्पर्म का इंटरेक्शन होता है तो वो जो है फर्टाइल एग हो जाता है, ओवम में कन्वर्ट हो जाता है और वो यूट्रस में जाकर चिपक जाता है। तो दोस्तों, जो बेस्ट टाइम होता है फिज़िकल रिलेशन बनाने का जिससे कि प्रेगनेंसी हंड्रेड परसेंट ठहर सकती है, वो होता है पीरियड के बारह से सोलह दिन का। मतलब जब आपका पीरियड स्टार्ट हुआ है उसे अगर हम फर्स्ट डे माने तो वहाँ से बारह से सोलह दिन के अंदर अगर आप फिज़िकल रिलेशन बनाते हैं तो आपकी प्रेगनेंसी ठहरने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। दोस्तों, हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना चाहिए, मतलब कि पीरियड स्टार्ट होने से चार पाँच दिन पहले तक हमें जो है फ़िज़िकल रिलेशन बनाना बंद कर देना चाहिए, क्योंकि क्या होता है कि कई केसेस में होता है हमें पता नहीं चलता कि हमारी प्रेगनेंसी ठहर चुकी है और अगर हम सेक्स उस दौरान करते हैं तो वो प्रेगनेंसी फ़ेल हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो हमें जो है किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए उसके ऊपर बात कर लेते हैं। फ्रूट्स में हमें पपीता और पाइनएप्पल ये हमें नहीं खाना चाहिए जिससे कि यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन बढ़ सकता है। हमें हैवी वर्कआउट भी न, नहीं करना चाहिए, ये भी हमें अवॉइड ही करना चाहिए। कहते हैं कि सेक्स का जो बेस्ट टाइम होता है वो मॉर्निंग का टाइम होता है, क्योंकि अगर हम नाइट में सेक्स करते हैं तो पूरे दिन भर का स्ट्रेस हमारे अंदर होता है जिससे कि स्पर्म काउंट में डिफरेंस आ सकता है। तो जो मॉर्निंग का टाइम है, जब हम पूरी अपनी अच्छे से स्लीप ले लेते हैं तो स्पर्म काउंट भी बढ़ जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि मॉर्निंग का टाइम ज़्यादा बेटर होता है। और कहा जाता है कि सेक्स के बाद जो है हमें कितने टाइम का रेस्ट थोड़ा लेना चाहिए, तो अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स का अगर हम रेस्ट लें तो बेहतर होता है। और कई लेडीज़ को जो है इर्रेगुलर पीरियड्स होते हैं, तो उस केस में हम क्या करें, तो एक्चुअली जो आपके लास्ट थ्री मंथ्स के पीरियड जो हैं उनका हमें एवरेज निकाल लेना चाहिए और कितने दिन की आपकी साइकिल बन रही है वो हम नोट डाउन कर लेना चाहिए और उसके अराउंड हाफ साइकिल में आपका ओव्यूलेशन होगा। और कुछ हमारी बॉडी में फ़िज़िकल चेंजेस होते हैं जिससे हम पता लगा सकते हैं कि ओव्यूलेशन कब होगा हमारा। तो ओव्यूलेशन के टाइम जो है, जो वेजाइना से डिस्चार्ज आता है वो काफ़ी क्लियर होता है, स्लिपरी होता है। और जो मार्केट में जो होते हैं ओव्यूलेशन टेस्ट किट्स भी अवेलेबल होती हैं जिससे हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि किस टाइम हमारा ओव्यूलेशन हो रहा है। तो दोस्तों ये जो प्रेगनेंसी है, जो आपने सुना होगा कि एज के ऊपर भी काफ़ी डिपेंड करता है, तो अगर 35 से पहले आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो आपके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं pregnant होने के, और यही चांसेस जो है कम हो जाते हैं 35 इयर्स के बाद। आपको जो है अपनी बॉडी वेट को कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका बॉडी वेट ज़्यादा होगा तो पहले तो प्रेगनेंसी इम्प्लांट होने में दिक्कत आएगी आपको, और अगर pregnant आप हो भी जाते हैं तो उसके बाद भी प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.